Pakistan versus West Indies team का फुल एनालिसिस करने वाले हैं। आज के वीडियो में Dream11 की बेस्ट टीम आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। पूरी टीम का एनालिसिस होगा, हर खिलाड़ी का एनालिसिस यहाँ पर करने वाले कि कौन सा खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन कर सकता है और आपकी Dream11 टीम में फिट बैठ सकता है ग्रांड लीग और स्मॉल लीग के लिए। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज आपको यहाँ पर एक बेहतर टीम मिलने वाली है। तो बात करते हैं Pakistan versus West Indies के बीच होने वाली T20 सीरीज़ के बारे में। तो यहाँ पर जो सीरीज़ है उसमें दो मैच अभी तक हो चुके हैं और तीसरा मैच है T20 का, वो सोलह तारीख को खेला जाने वाला है शाम को साढ़े छः बजे, यानी कि डे वाला मैच होने वाला है। स्टेडियम है नेशनल स्टेडियम कराची का जो स्टेडियम है यह पाकिस्तान में स्थित है स्टेडियम, यानी कि वेस्ट इंडीज़ का पाकिस्तान दौरा है। तो इसका मतलब ऑफकोर्स कि पाकिस्तान का पलड़ा भारी यहाँ पर रहने वाला है और आगे देखेंगे कि कौन सी टीम का पलड़ा भारी रहेगा। वैसे फर्स्ट इनिंग्स की बात करें तो यहाँ पर एवरेज स्कोर है इस मैदान का 193 के आसपास रहने वाला है। इसका मतलब है हाई स्कोरर मैच है, हाई स्कोरर स्टेडियम है, यहाँ पर स्कोर बहुत ही ज़्यादा बनता है। टोटल पाँच मैचों की बात करें अभी की तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में चार जो फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने चार बार जीत हासिल की है और सेकंड इनिंग्स में बैटिंग करने वाली टीम ने एक ही बार यहाँ पर जीत हासिल की है। यहाँ पर चार टाइम 200 प्लस का स्कोर हो चुका है इस मैदान में। रिसेंटली बात करें और हेड टू हेड की बात करें तो यहाँ पर पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के बीच यहाँ पर पाकिस्तान ने पाँच मैच इस मैदान पर खेले हैं जिसमें पाँचों में उसे जीत हासिल की है और वेस्ट इंडीज़ ने चार मैचेस इस मैदान पर खेले हैं जिसमें उसे जीरो पे जीत हासिल हुई है, मतलब कोई भी जीत हासिल नहीं हुई है। यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ हमेशा से हारता आ रहा है। और रिसेंट तीन मैचेस की बात करें पाकिस्तान के खिलाफ जो तीन मैचेस जिस टीम ने खेले हैं वो है यहाँ पर तीनों मैचेस का एनालिसिस। यहाँ पर अभी हाल ही में चौदह तारीख को जो मैच खेला गया था वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ खेली थी पाकिस्तान, एक सौ बहत्तर रन बनाए थे पाकिस्तान ने आठ विकेट के नुकसान पर। यहाँ पर पहली बैटिंग थी पाकिस्तान की और यहाँ पर जीत हासिल की है पाकिस्तान ने। उसके दो दिन पहले एक मैच हुआ था वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, वही मैच इसी सीरीज का दो सौ रन बनाए थे पाकिस्तान ने छः विकेट के नुकसान पर पहले बैटिंग करते हुए जीत हासिल की थी। एक मैच हुआ था दो हज़ार बीस में बांग्लादेश के खिलाफ जिसमें एक सौ सत्ताईस रन बनाए थे पाकिस्तान ने पाँच विकेट खोकर और सेकंड बैट करते हुए भी यहाँ पर पाकिस्तान ने जीत हासिल की है। और ऑल तीनों मैचों में पाकिस्तान ने जीत हासिल की है, तो इसका स्कोर थ्री बाई थ्री यहाँ पर रहने वाला है। और रिसेंटली थ्री मैचेस की बात करें वेस्ट इंडीज़ ने किस टीम के खिलाफ खेले तो दो मैचेस तो पाकिस्तान के खिलाफ ही खेले। फिलहाल वेस्ट इंडीज़ ने एक सौ तिरसठ रन बनाए थे और एक सौ सैंतीस रन बनाए थे, दोनों ही मैचों में से हार का सामना करना पड़ा है। और एक मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला है, एक सौ सत्तावन पर सात किए थे, फर्स्ट बैटिंग करते हुए भी हार का सामना करना पड़ा है वेस्ट इंडीज़ को। Recently Pakistan versus West Indies के बीच जो T20 सीरीज चल रही है उसका एनालिसिस करते हैं तो यहाँ पर पाकिस्तान लीड कर रहा है दो जीरो से, यानी कि दो दो मैचेस पाकिस्तान जीत चुका है इस सीरीज का और तीसरा मैच जो यहाँ पर होने वाला है सोलह तारीख को होगा।
पाकिस्तान प्लेयर्स की परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर जो एम रिजवान है, विकेट कीपर के रूप में आप एम रिजवान सबसे फिट बैठेगा आपको, जो कि चौपन मैच खेल चुके हैं 43 इनिंग्स के साथ। यहाँ पर 104 हाईएस्ट है, यानी कि शतक ये मार चुके हैं हाईएस्ट में, पंद्रह रन इनके हैं, पचास पॉइंट जीरो सिक्स की एवरेज है। बात करते हैं बी आजम की, तो यहाँ पर बहत्तर इनिंग्स खेल चुके हैं, यानी अनुभवी खिलाड़ी है, पच्चीस सौ से ज़्यादा इनके रन हैं। एच अली की बात करें तो 48 मैचेस उन्होंने खेले, तेरह सौ से ज़्यादा इनके रन हैं और चार विकेट भी उन्होंने ले लिए हैं। अट्ठारह पर बेस्ट इसका चार है। और एफ जमान की बात करें तो तिरसठ मैचेस खेले हैं और बारह सौ इकतालीस रन हैं यहाँ के। एस खान की बात करें तो ऑलराउंडर के रूप में आप एस खान को ले सकते हैं, तिरसठ मैचेस उन्होंने खेले और दो सौ पिचहत्तर से ज़्यादा रन बनाए हैं और यहाँ पर तिहत्तर विकेट भी उन्होंने लिए हैं, चार यहाँ पर चार विकेट है, चौदह पर इनका बेस्ट स्कोर। और एस आफरीदी की बात करें बॉलिंग में तो यहाँ पर 99 जो मैचेस है एफ आफरीदी ने खेले हैं, यानी कि 98 विकेट उन्होंने लिए हैं, चार विकेट लिए, ग्यारह रन देकर बेस्ट स्कोर है इनका। एच रॉफ की बात करें बॉलर है, चौंतीस मैचों में उन्होंने इकतालीस विकेट लिए हैं, यहाँ पर चार विकेट लिए हैं, बाईस रन देकर बेस्ट स्कोर। तो यहाँ पर पाकिस्तान की टीम फुल्ली फाइनली अनुभवी लग रही है और एक बेस्ट टीम के रूप में उभर कर आ रही है। अब बात करते हैं वेस्ट इंडीज़ की परफॉर्मेंस के बारे में कि वेस्ट इंडीज़ का परफॉर्मेंस किस प्रकार से रहने वाला है। तो वेस्ट इंडीज़ में आपको बात करते हैं खिलाड़ी के बारे में, यहाँ पर बात करते हैं एन पूनम के बारे में। तो एन पूनम ने यहाँ पर 48 मैच खेले हैं और 41 इनिंग्स में सात सौ इक्यासी रन इनके हाईएस्ट 62 है। यही एक खिलाड़ी है जो सबसे अनुभवी है वेस्ट इंडीज़ के लिए और बाकी सारे के सारे खिलाड़ी यहाँ पर नए नज़र आ रहे हैं वेस्ट इंडीज़ की टीम में। जो भी खिलाड़ी है वो लगभग 10-12 मैचेस के आसपास ही खेला हुआ है। एक खिलाड़ी है जो आर पावेल है, उन्होंने बत्तीस खेले हैं। बी किंग ने तेरह मैचेस खेले हैं और आर पावेल ने खेले हैं बत्तीस। ये दो ही खिलाड़ी है जो कि वेस्ट इंडीज़ की नैया पार लगा सकते हैं। बाकी वेस्ट इंडीज़ की टीम में कोई भी दम नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ पर एस ब्रॉक्स ले सकते हैं आप, आर सेफर्ट को आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने भी अच्छा स्ट्राइक रेट है, दो विकेट लिए हैं, फोर्टी थ्री का बेस्ट स्कोर है। ए होशन और ओ स्मिथ में से आप बॉलर चूज़ कर सकते हैं। तो यही खिलाड़ी है वेस्ट इंडीज़ के जो बेस्ट खिलाड़ियों में से एक है। दो या तीन खिलाड़ी यहाँ के बेस्ट साबित हो सकते हैं। और विन प्रोबेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर पाकिस्तान का जो जीतने के चांस है वो 82 परसेंट के आसपास है और यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ का 18 परसेंट जीतने का चांस है। यानी कि वेस्ट इंडीज़ टीम का इस मैच को भी जीतने का, जो कि 3rd T20 का मैच है, जीतने की संभावना बहुत ही कम है। तो आप पाकिस्तान के जो है ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन यहाँ पर चूज़ कीजिएगा ताकि आप अपनी टीम को अच्छी पॉइंट रेटिंग दिला सके और आप यहाँ पर बहुत सारा अमाउंट जीत सके Dream11 में। तो अब बात करते हैं Dream11 में टीम की, तो कौन सी टीम आपको बनानी चाहिए। चलते हैं Dream11 ऐप पर।
यहाँ पर टीम चूज़ करने की बात करूँ तो यहाँ पर पॉइंट रेटिंग, जो पॉइंट की रेटिंग है वो आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान करने वाली है, क्योंकि आपको यहाँ पर पॉइंट रेटिंग अच्छा खिलाड़ी चूज़ करने नहीं देगी। ये बात आप ध्यान रखिएगा। यदि आप एम रिजवान को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं, जो कि एक बेस्ट खिलाड़ी है, सबसे अनुभवी खिलाड़ी है पाकिस्तान के, तो ये आपकी पॉइंट रेटिंग को बिल्कुल बिगाड़ कर रख देगा। जी हाँ दोस्तों, इस खिलाड़ी को चूज़ करते हैं तो अगले वाले जो भी खिलाड़ी है वो मनपसंद खिलाड़ी आप चूज़ नहीं कर सकते। फिलहाल हम एम रिजवान को यहाँ पर रहने देते हैं और अपनी बेस्ट टीम सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप एन पूरन को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। बैटिंग में आप यहाँ पर ए आज़म को लीजिए एक, और यहाँ पर लीजिए आप एक बी किंग्स को ले सकते हैं, एच अली को आप बैटिंग में ले सकते हैं, और आप एक बैटिंग में ले सकते हैं तो यहाँ पर ज़मान को ले सकते हैं, क्योंकि बैटिंग पिच है और जो टीम ज़्यादा रन बनाएगी वही यहाँ पर जीतने के चांसेस है। तो ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन और ऑलराउंडर को यहाँ पर सेलेक्ट करें। यहाँ पर एस खान को आप सेलेक्ट करिए, और यहाँ पर यदि वेस्ट इंडीज़ की तरफ से आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो एम इसके सेफर्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि सेफर्ट ही एक अनुभवी लग रहे हैं, बाकी तो ऐसे ही है वेस्ट इंडीज़ के। बॉलिंग सेशन की बात करें तो यहाँ पर एस आफरीदी को जरूर लीजिएगा, एस आफरीदी बहुत ही बेस्ट बॉलर है। इसके बाद में बात करते हैं तो यहाँ पर आप वेस्ट इंडीज़ की तरफ से ओ स्मिथ को ले लीजिए, स्मिथ भी अच्छे हैं। और पाकिस्तान का एक और बॉलर यदि आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो अच्छा बॉलर फिट बैठता है 8.5 रेटिंग के साथ यहाँ पर वसीम को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि वसीम अच्छा बॉलर है। और यहाँ पर आपके पास एक और खिलाड़ी रहा है और 9 पॉइंट आपके पास बचे, तो एक बेस्टमैन की तरफ जाना चाहूँगा, क्योंकि बेस्टमैन यहाँ पर आपको जीत दिला सकते हैं। तो या तो आप ए अली को ले लीजिए और या आप ले सकते हैं शाह, तो यहाँ पर शायद मुश्किल नहीं खेलेंगे, तो पाकिस्तान के इतने बेस्टमैन भी नहीं है। और आप I am Rizwan को लेते हैं तो आपकी पॉइंट रेटिंग बिल्कुल बिगड़ जाती है। तो यहाँ पर आप ऑलराउंडर सेलेक्ट कर सकते हैं, पाकिस्तान की तरफ से एक ऑलराउंडर हम ले लेते हैं। यहाँ पर एम नवाज़ को आप ले सकते हैं और यहाँ पर एक बेस्ट टीम आपके साथ आ सकती है। और आप यदि यहाँ पर कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर आप कैप्टन बना सकते हैं, आज़म को कैप्टन बना सकते हैं या एस खान को कैप्टन बना सकते हैं। फिलहाल ऑलराउंडर को कैप्टन बनाएंगे तो बेहतर रहेगा यहाँ पर। और वाइस कैप्टन की बात करें तो वासिम को आप बना सकते हैं, या वेस्ट इंडीज़ के बनाने चाहते हैं तो आप एक बेस्टमैन को बना सकते हैं, एन पूरन को आप कैप्टन बना दीजिएगा। ये टीम आपके सामने बेस्ट रहेगी। तो यहाँ पर जो टीम सेलेक्ट हुई है वो उभर कर यहाँ पर आपके सामने आ रही है। छः पाकिस्तान के और पाँच वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर्स इसमें यहाँ पर है। रिजवान यहाँ पर यदि आप लेते हैं तो आप बाकी के बेस्ट प्लेयर को यहाँ पर नहीं ले पाएंगे। तो ये टीम आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाली है।